प्रियमित्रों भाईयों एबं बहनों शभीक उनवशकार आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको नक्षा खसरा खाता खतवनी ओनलाइन मुबाईल से किस तरह से निकालते हैं इस वीडियो के माध्यम से सिखाना चायता हूँ तो वीडियो को बिना स्किप किये अंत तक देखें और नक्सा खसरा निकालना सीखें हम अपने जमीन का, प्लाट का, माकान का, खेट का, खलिहान का, नक्सा खसरा, खाता खतोनी किस तरह से निकालते हैं वीडियो को पूरा आंतर तक देख के आप अपने मोबाइल से लक्सा खसरा निकालना सीख रखते हैं तो इसके लिए हम Chrome पर क्लिक करेंगे Chrome के सर्च बाक्स में हम टाइप करेंगे mpbhuvilake.gov.in इसकी लिंक मैं वीडियो के रिस्क्रिप्शन में आपको दे दूँगा वहाँ से भी ये लिंक आपको आप तो हो जाएगी जब हम mpbhuvilake पर क्लिक करते हैं तो एक इस तरह का पेज खुल के आता है यहाँ पे हम OK पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हम यह cancel गुणे का निसान दिख रहा है इस पर हम क्लिक कर देंगे देखिए आयुक्त भू अभी लेक वंबन दोबस्त मध्यपदेश यहाँ 3.line है यहाँ पे जहाँ मेरा करसर है इस पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद इसमें फ्री सर्विसेज पर क्लिक कर लेंगे फ्री सर्विसेज पर क्लिक करने के बाद यहाँ कई सारी चीजें हैं आप देख सकते हैं भू नक्सा खसरा बीवन नक्सा पर फिलिप इसमें से जो भी काम आपको करना है कर सकते हैं खसरा बीवन नक्सा तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं खसरा B1 नक्सा पर अब देखे यहाँ पर हमको जिला का चैन करना है किस जिले का हम खसरा निकालना चाहते हैं हमने यहाँ पर रीवा का सेलेक्शन कर लिया है अब यहाँ से हम तहसील का सेलेक्शन करेंगे तैसील में हमने हुजूर नगर selection हमने कल लिया यहां पे टिक कर दिये इसके बाद हमको गाओं का चैन करना है तो हम यहां पे क्लिक करेंगे और यहां से अपने गाओं का यह रिवर डाल दिया आपके जो भी गाओं का नाम होगा आप उसका selection करेंगे यहां से आप भू स्वामी के नाम से भी खसरा निकाल सकते हैं और खसरा संख्या से भी आप यहां से निकाल सकते हैं और खाता संख्या मदब रिर पुस्तिका में जो आपका संख्या रहता उसको खाता संख्या कहते हैं उससे भी आप खसरा अपना निकाल सकते हैं तो चलिए हम खसरा संख्या से निकालेगे हम यहां खसरा संख्या के उपर हमने टिक कर लिया और यहां पे यह देखिए खसरा संख्या का यह अपसानाने लगया हम यहां पे टिक करेंगे और हमारा जो भी खसरा संक्या है हम यहां से उसको सर्च करेंगे और जो भी हमारा खसरा संक्या होगा उसके सामने यहां पे हम टिक कर लेंगे माल लीजे हमारा यह खसरा संक्या है हम यहां पे टिक कर लेंगे अब यहां पे हम यह कैप्चा feel कर लेंगे और विबरन देखें पर click कर लेंगे विबरन देखें पर click करेंगे और इस तरह से हमारा जो है नीचे आप देख रहे होंगे ये जो है हमारा खसरा यहाँ पे खुल चुका है मित्रों यहाँ पे चैन करेंगे सामने यहाँ पे टिक कल लेंगे तो मित्रों आप देख रहे हैं हम जिसका खसरा संख्या निकाल रहे हैं तो उसके भू स्वामी का नाम यहाँ पे दिखाई देगा पिता और पती का नाम भी यहां पर आपको दिखाई देगा अब इसका हमको खसरा संख्या यादि निकालना है तो यह लिखा हुआ है भू स्वामी और खसरा का वास्तिक भी बिवरण B1 देखें तो इस पर हम क्लिक कर लेंगे और आप देख रहे हैं यह इस तरह से हमारा खसरा संख्या दिखाई दे रहा है और इसको यहां पर मेरा जहां करसर दिखाई दे रहा है यहां पर प्रेंट का उप्सान आ रहा है यहां से आप इसका प्रेंट आउट निकाल सकते हैं देखिए हम प्रेंट पर प्लिक कर रहे हैं और इस तरह से यह यहाँ पे दिखाई देगा आपको आप इसको PDF मोड में सेव कर सकते हैं यह PDF दिखाई दे रहा इस पर प्लिक कर लेंगे आप और यह आपके मोबाइल के इंटरनल मेमोरी में जाके PDF मोड में सेव हो जाएगा यह जहाँ मेरा करसा दिख रहा यहाँ पे सेव पर आप प्लिक करेंगे और आपका यह खसरा संख्याँ वहाँ पर सेव हो गया तो आसा करता हूं मित्रों की हमारी यह वीडियो आपको पसंद आई होगी तो आप हमारे चैनल अनमोल ग्यान चासर क्याची को सस्काइब कर लें बेल आइकोन प्रेस कर लें ताकि हम जब कोई अगली वीडियो बनाएं और अपने चैनल में अपडेट करें तो आप तक आसानी से पहुँच सके उसका नोटिफिकेसन आपको मिल सके आप वीडियो का लाफ ताप्त कर सके वीडियो को अंत तक देखने के लिए मित्रो बहुत बहुत धन्यवाद